कन्वर्जन या शादी ब्याह वगैरह ये वकील का काम नहीं है, ये कन्वर्जन का एक गोरख धंधा। और ये मैं कहता हूँ karkardooma court में नहीं चल रहा है, ये दिल्ली के सबसे सबसे सारे कोर्टों में चल रहा है। हाँ, कह सकते हैं कि वकील की जो शक्तियाँ हैं, जो उनको अधिकार मिले हुए, उनका मिसयूज़ कर रहे थे। यूज़ नहीं कह सकते, मिसयूज़ कर रहे थे।
तो वकील साहब क्या करेंगे फिर?
नहीं, मुझे लगता है कि कोई भी काम करेंगे और ये रेडी पटरी पे बैठ के मुरमुरे बेचने का काम ज़्यादा अच्छा रहेगा इनके लिए, वो कर सकते हैं। कोर्ट कॉम्प्लेक्स में है, उसको मस्जिद की तरह यूज़ कर रहे थे। ये कन्वर्जन और निकाह का स्थान नहीं है, ये वकालत करने की जगह है। सो सो मोटो लेगा, क्या कहते हैं, आपकी कावड़ यात्रा पे लेगा, वो लेगा कुंभ पे लेगा, वो ईद पर नहीं लेगा, मुहर्रम पे नहीं लेगा। इनका बस चलता डंडे के बल पे ले जाते हैं, कभी बंदूक के बल पे ले जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए इन्होंने बंदूक के बल पर कश्मीर घाटी पूरी खाली करा ली, क्योंकि हिंदू कौम जो है ना वो अपना आवाज़ उठाती नहीं, अपने हक के लिए कभी लड़ी नहीं। हम लोग तो पलायन करने वाले लोग हैं और हम ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान में हिंदुओं का फोर्सफुली प्यार से किसी भी तरह का कन्वर्जन बिल्कुल बंद होना चाहिए। देखिए, आप बात को समझिए, इस्लाम और ईसाइयत ये दोनों कन्वर्जन के मूल धर्म हैं, लेकिन मेरी समझ में आज तक ये नहीं आएगा इस्लाम और ईसाइयत को ही हमसे क्यों तकलीफ है, हमने इनकी कौन सी भैंस खोल ली है।
दोस्तों नमस्कार, आज हम हैं karkardooma court में और यहाँ का मुद्दा है कि चैम्बर को किस तरीके से मस्जिद के रूप में यूज किया जा रहा है। चैम्बर है एफ तीन सौ बाईस और एडवोकेट है इकबाल मलिक। आज इस विशेष चर्चा के लिए हमारे साथ रक्षित पाल जी हैं। ये पूरी इस कहानी के बारे में बताएंगे आखिरकार ये चल क्या रहा था चैम्बर के पीछे और उस केस को लेकर के ये आगे की लड़ाई लड़ रहे हैं। आपका हमारे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार।
सर, सबसे बड़ी बात है कि इस तरीके से जो चैम्बर को एक मस्जिद के रूप में यूज किया जा रहा था, आखिरकार उसके पीछे की वजह क्या थी?
वजह यह है कि ये जो चैम्बर को जो काम करेंगे, चैम्बर में कोई भी काम करते हैं तो उसमें एक सिक्योरिटी पर्पस होता है। ये सेफ्टी के लिए यहाँ पर कोई भी गैर कानूनी काम करें, कोई भी गैर गतिविधि करें, जो लॉ में प्रोडक्ट करते हैं, जो लॉ के अंदर सुरक्षित रहती है, वो गतिविधि करने के लिए चैम्बर का प्रयोग किया जा रहा है। क्योंकि कन्वर्जन या शादी ब्याह वगैरह ये वकील का काम नहीं है। वकील का जब ये काम ही नहीं है और वकील इसको कर रहे हैं तो ये गैरकानूनी काम हो गया। एडवोकेट एक्ट के अंदर ये नहीं आता है। तो इसलिए क्योंकि यहाँ पर पुलिस कार्रवाई कम करती है, कार्रवाई होने का खतरा कम होता है, इसलिए ये चैम्बर का यूज़ कर रहे थे मस्जिद के लिए।
मतलब वकील की जो धमक है उसको पुलिस नहीं आ, आ, मतलब उसमें हाथ नहीं डालती, इसलिए उस चैम्बर को यूज किया जा रहा था।
हाँ, कह सकते हैं कि वकील की जो शक्तियाँ हैं, जो उनको अधिकार मिले हुए, उनका मिसयूज़ कर रहे थे। यूज़ नहीं कह सकते, मिसयूज़ कर रहे थे और मिसयूज़ करके एक विशेष कम्युनिटी को नुकसान पहुँचाते और दूसरी को बढ़ावा देने के लिए ये काम किया जा रहा था। छोटे छोटे बच्चे, मासूम बच्चे जिनको अभी जवानी में कदम रखा है, उन बच्चों को बहला के फुसला के मतलब किस तरह से उनको अपने धर्म में लाया जाए, ये सब यहाँ पर चलता था। और उस बच्ची के मानसिक, बच्चे के या बच्ची के ऊपर मानसिक प्रभाव रहे कि ये वकील करा रहा है, मैं कानून की नज़रों में संरक्षित हूँ, कानून मेरे साथ खड़ा है, इस टाइप की गलत फहमियाँ करके ये कन्वर्जन का एक गोरख धंधा। और ये मैं कहता हूँ karkardooma court में नहीं चल रहा है, ये दिल्ली के सबसे सबसे सारे कोर्टों में चल रहा है। और दिल्ली नहीं, मैं कहता हूँ ये सारे के सारा बहुत बड़ी साजिश है, पूरे हिंदुस्तान में हो रहा है। इसके पीछे जांच करने की ज़रूरत है। और अगर हम कोर्ट को टारगेट करते हैं, कोर्ट को टारगेट करके अगर इनकी जांच कराते हैं तो बहुत बड़ा मसला लगेगा हाथ में, बहुत बड़ा मामला खुलेगा। और जब मामला खुलेगा तो पता लगेगा कि अब तक ये कितने लाख या कितने करोड़ बच्चियों को अब तक कन्वर्जन करा चुके हैं, बहला कर, फुसला कर, धमका कर, ये सब सामने आएगा। लेकिन एक इस पर विस्तृत जांच की ज़रूरत है।
इसमें क्या मामला था जो अभी जिस मामले में ये इकबाल मलिक हैं, जो इनका बार काउंसिल ने इनका लाइसेंस भी रद्द कर दिया है, ये मामला क्या था, इसमें थोड़ा सा संक्षिप्त में बता पाएंगे?
इसमें मामला ये है कि एक लड़की थी गांव पटपड़गंज की, जो लड़की दो जून को अपना कन्वर्जन करती है और तीन जून को वो अपना निकाह करती है। लेकिन तीन जून के बाद निकाह जो करती है और उसके बाद जो निकाह का जो स्थान लिखा जाता है, जो निकाह का प्लेस जो लिखा है, वो लिखा है एफ तीन सौ बाईस थर्ड फ्लोर ककरडूमा मज़ार वाली मस्जिद। ये जो एड्रेस है, यहाँ पर कोई आसपास आधे किलोमीटर के दायरे में कोई मस्जिद भी नहीं है, कोई मज़ार भी नहीं है। फिर ये कैसे लिखा गया? इससे ये सिद्ध होता है कि ये जो चैम्बर है जो कोर्ट कॉम्प्लेक्स में है, उसको मस्जिद की तरह यूज़ कर रहे थे। यहीं पर एक काजी अपनी सेवाएं देता था, वो सारे निकाह, कन्वर्जन, इनके सारे कागजात बनाता। काजी ने अपनी हैंड राइटिंग में उर्दू के अंदर, हमारे पास तो जब ट्रांसलेट कॉपी आई तब पता लगा कि ये जो है चैम्बर एफ तीन सौ बाईस है, इसके अंदर कन्वर्जन हो रहा है, इसके अंदर निकाह हो रहा है। ये कन्वर्जन और निकाह का स्थान नहीं है, ये वकालत करने की जगह है। यहाँ पर अगर ये सब होता है, रिलीजन से संबंधित और धार्मिक गतिविधियाँ होती हैं, तो ये गैरकानूनी है और अधिवक्ता अधिनियम के अंतर्गत भी वैध नहीं है, अवैध हैं। इसीलिए इन पर एक जांच कमेटी बनाई जानी चाहिए, जिसकी हमने शिकायत की। कमेटी ने इनको शोकॉज नोटिस किया। तत्काल प्रभाव से दिल्ली बार काउंसिल की कमेटी ने इनके लाइसेंस को सस्पेंड किया और इनसे जवाब मांगा है कि क्यों ना आपका लाइसेंस परमानेंटली सस्पेंड कर दिया जाए।
अच्छा, अगर परमानेंट सस्पेंड हो जाता है तो क्या ये दिल्ली से बाहर भी ये अपनी वकालत की सेवा दे पाएंगे?
नहीं नहीं, अगर दिल्ली बार काउंसिल जहाँ पर ऑन रोड, अगर ये यहाँ से इनका लाइसेंस अगर रद्द हो जाता है, कैंसिल हो जाता है, तो दिल्ली के अलावा भी कहीं नहीं कर पाएंगे, क्योंकि अगर ये कहीं करते हैं तो उसके लिए डिग्री की ज़रूरत होगी लॉ की, और लॉ की डिग्री जो है ना इनकी इस डिग्री के बेस पर जो उन्होंने रजिस्ट्रेशन लिया वो कैंसिल हो चुका है। और वो इसलिए हो सकता हुआ है कि इन्होंने अपने प्रोफेशन के साथ वफादारी नहीं की, अपने प्रोफेशन को ईमानदारी से नहीं निभाया, इसलिए इनको हिंदुस्तान में भी कहीं वकालत करने का मौका नहीं मिलेगा और ये गैर कानूनी होगा। अगर ये करते हैं तो उसके लिए ये जेल भी जा सकते हैं।
तो वकील साहब क्या करेंगे फिर?
नहीं, मुझे लगता है कि कोई भी काम करेंगे और ये रेडी पटरी पर बैठ के मुरमुरे बेचने का काम ज़्यादा अच्छा रहेगा इनके लिए, वो कर सकते हैं।
अच्छा, सबसे बड़ी बात है कि हमने देखा है कि आ, सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, सुमोटो बड़ा एक्शन लेते हैं, तो क्या ऐसे मामलों में आ, सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट को सुमोटो एक्शन लेना चाहिए था, नहीं लेना चाहिए था?
नहीं, लेना चाहिए और नहीं लेना चाहिए ये विषय नहीं है। विषय ये है कि सो सुप्रीम कोर्ट सुमोटो किस में लेगा? सो सुमोटो लेगा क्या कहते हैं आपकी कावड़ यात्रा पे लेगा, वो लेगा कुंभ पे लेगा, वो ईद पर नहीं लेगा, मुहर्रम पे नहीं लेगा, इन पर सुमोटो नहीं लेगा। अगर इन पर सुमोटो लेगा तो उनका सुमोटो ले लेगा, वो बचेंगे या नहीं बचेंगे ये आने वाला भविष्य बताएगा।
तो क्या लगता है कि ये सिर्फ एक धर्मनिरपेक्ष की जो बात हम करते हैं, तो क्या कोर्ट भी एक उसी तरीके से काम करता है कि एक ही धर्म के लोगों के ऊपर ही सुमोटो का एक्शन लेता है?
नहीं नहीं, अब तक जो कानून का जो प्रोविज़न है उनको लागू किया ही कहाँ गया है। जो लागू करने वाले लोग हैं वो ये मान लेते हैं कि हम इस्लाम के जितने तलवे चाटेंगे, इस्लाम के अनुयायियों के जितने उनको हम पुचकारेंगे, जितने उनको रेवड़ियाँ बांटेंगे, उससे ही हम लोग इस देश में सुरक्षित रहने वाले हैं। क्योंकि हिंदू कौम जो है ना वो अपना आवाज़ उठाती नहीं, अपने हक के लिए कभी लड़ी नहीं। हम लोग तो पलायन करने वाले लोग हैं, जो पलायन करने वालों की कोई नहीं सुनता है। जो पलायन, जो डट के मुकाबला करते हैं उन्हीं की सुनवाई होती है। जब हम पलायन कर, हम पलायनवादी हो गए हैं, जो हमारी सहनशीलता वो हमारी कमजोरी है, हम पलायनवादी हो गए हैं। हम, अब मैं कहना नहीं चाहता, हम अरब से अमृतसर आ गए और इंडोनेशिया से कोहिमा आ गए, अब हम पलायन करके कहाँ जाएंगे, ये हमें विचारनीय सब विषय है।
वकील साहब, सबसे बड़ा सवाल यहाँ पर ये आता है कि जिस तरीके से मध्य प्रदेश की सरकार की बात करें या फिर हम उत्तर प्रदेश की सरकार की बात करें, इन्होंने लफ्ज़ जिहाद में इतने बड़े तगड़े तगड़े कानून बना दिए, तो क्या लगता है कि इनसे लफ्ज़ जिहाद जैसे मामले या फिर जैसे चैम्बरों को मस्जिद के रूप में यूज़ किया जा रहा है, इन पर अंकुश लग पाएगा कुछ?
नहीं, मुझे लगता है कि जो कानून बने हैं मेरी दृष्टि में वो पूर्ण नहीं है। वजह उसकी क्या है कि उनका जो कानून उसमें मुस्लिम या हिंदू का कुछ नहीं कहा गया, कन्वर्जन क्या है इसके बारे में भी नहीं बताया गया है। क्योंकि उन्होंने कहा कि कोई भी गैर, मतलब कोई भी बिना मर्जी के कन्वर्जन फोर्सफुली करे, लालच में करे, उसके ऊपर लागू होता, तो वो हिंदू भी हो सकता है, मुस्लिम भी हो सकता है, सिख भी हो सकता है, ईसाई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है। तो मुझे नहीं लगता कि कानून कानून परिपूर्ण है। मेरे हिसाब से इसमें जो है ना, इस कानून में ये राइट होना चाहिए कि जिसकी बेटी या बेटा गया है, कोई भी वो व्यक्ति, उसको कंप्लेनेंट बनने का अधिकार हो और उसको संतुष्ट किया जाना चाहिए। क्योंकि रिलीजन जो होता है वो मेरे माता पिता के संस्कार होते हैं। अगर उसको कोई चोरी कर लेगा तो वो जो संस्कार हैं उस जिसके चोरी हुए हैं उसके उसको शिकायतकर्ता बनाया जाना चाहिए, उसकी संतुष्टि जरूरी है। जो चोरी कर, जो चोरी करके ले गया उसको चोरी करके ले गया, जो जिसको जो वस्तु चोरी हुई है वो उसकी तरफ चली गई, वो कह रही है मैं चोरी नहीं हुई, तो कैसे कानून अपना काम करेगा, ये संदेह की दृष्टि में आता है। मैं जो समझाता हूँ वो ये कि मेरी जेब से अगर दस का नोट निकला है तो दस का नोट की मर्जी नहीं चलेगी मैं किसके पास रहूँ। मैं जिसका वो दस का नोट है वो तय करेगा कि मेरा नोट गैर गैरकानूनी तरीके से गया है, मेरी मर्जी से गया है, या इसको ज़बरदस्ती छीना गया है, या बंदूक की नोट, जिसका नोट गया है वो बताएगा कि मेरा नोट फोर्सबली गया है, बेईमानी से गया है, ईमानदार, उसकी उसकी संतुष्टि बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए इस कानून में भी जिसकी बच्ची चली जाए, बेटा चला जाए, उसकी एक अनमोल रत्न को आप लेके चले जाएँ और आप बाद में कहें ये रत्न तो हमारे पास अपनी मर्जी से आ गया, तो ये कानून मेरे नज़रों में ठीक नहीं है।
कि कुछ उसमें अमेंडमेंट किया जाना चाहिए।
बिल्कुल अमेंडमेंट होना चाहिए। मैं फिर कह रहा हूं कि जिसकी बेटी जाए, जिसकी पत्नी जाए, जिसका बेटा जाए, जो कन्वर्ट होता है उसको राइट होना चाहिए कि वो अपने अपने वो कंप्लेनेंट बन सके, और जब तक उसकी संतुष्टि ना हो।
और उस पर आपने एक लड़ाई की मुहिम छेड़ी है, तो आखिरकार ये लड़ाई कब तक लड़ेंगे? और जो जितने चैम्बर या फिर देश के विभिन्न कोर्ट हैं उनके अंदर भी ऐसी अगर घटनाएं होती हैं तो उसके लिए आगे का क्या कदम होगा?
इस लड़ाई की जहाँ तक बात है, इस लड़ाई को तो हम अंजाम तक पहुँचाएंगे जब तक इसका चैम्बर कैंसिलेशन नहीं हो जाएगा और दूसरा जब तक लाइसेंस ख़त्म नहीं हो जाएगा तब तक हम लड़ेंगे। रही बात दूसरे कोर्टों की, तो मैं सरकार से ये कहूँगा, मैं सरकार से डिमांड करता हूँ कि सरकार एक वो एसआईटी बनाए, कोई कानून बनाए, कुछ भी सरकार एक चाहे बेशक अध्यादेश लाए, और जितने भी कोर्ट में आज तक माता पिता को एक संदेश दे कि जिनकी बेटियों को कन्वर्ट करा दिए गए वो आगे शिकायतें करें, और फिर उनकी सबकी जांच करनी चाहिए कि अब तक कितनी बहू को, कितनी बेटियों को अब तक ये जिहादी लेके गए हैं, उन सबको वापस लाना चाहिए। वापस नहीं लाएं तो कम से कम ऐसी कार्रवाई करें कि आगे से ये रुके।
क्या अगर मैं बात करूं कि जिस तरीके से अगर जिन जिनकी बहनें हैं, जिसकी बहू हैं, जिसकी बेटियां हैं, अगर वो धर्म परिवर्तन करा दिया गया है तो अगर आपसे जुड़ना चाहें तो क्या आप उन लोगों की मदद करना चाहेंगे?
बिल्कुल मदद करना चाहेंगे। जिनकी बेटियां चली गई हैं, जिनकी बहुएं चली गई हैं, जो भी घर में कोई ऐसा कन्वर्जन का मामला आया है और वो हमें कोई भी डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कराते हैं, जिस डॉक्यूमेंट के अंदर वो ये कहते हैं कि जी ये मेरे मेरे को धोखे में रखे, मेरे को लालच में रखे, या मेरे को पता ही नहीं लगा, इस टाइप की कोई भी धोखाधड़ी का मामला अगर बनता है तो हम पूरी मदद करेंगे। और हम ये चाहते हैं कि हिंदुस्तान में हिंदुओं का फोर्सफुली प्यार से किसी भी तरह का कन्वर्जन बिल्कुल बंद होना चाहिए। हम इसके सख्त खिलाफ हैं, हम नहीं चाहते। देखिए आप बात को समझिए, इस्लाम और ईसाइयत ये दोनों कन्वर्जन के मूल धर्म हैं। कन्वर्ट होंगे तो ये आगे बढ़ेंगे, और हम लोगों का तो विश्वास ही नहीं है कन्वर्जन करने में। हमारे यहाँ यहूदी आए, पारसी आए, जितने थे उतने ही हैं, फल फूल रहे हैं। टाटा को ले लीजिए, और बहुत से लोग हैं जो जिस जिस रिलीजन में आए आज तक उसी रिलीजन में, ना उन्हें हमसे कोई तकलीफ है, ना हमें उनसे कोई तकलीफ है। लेकिन मेरी समझ में आज तक ये नहीं आएगा इस्लाम और ईसाइयत को ही हमसे क्यों तकलीफ है। हमने इनकी कौन सी भैंस खोल ली है, बल्कि ये हमारी भैंस को खोल के ले जाते हैं। हमें कभी इनका बस चलता डंडे के बल पर ले जाते हैं, कभी बंदूक के बल पर ले जाते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए इन्होंने बंदूक के बल पर कश्मीर घाटी पूरी खाली करा ली। ये भी एक बहुत बड़ा स्वतंत्र भारत के अंदर ये हमारे लिए हिंदुओं के लिए डूब के मरने वाली बात है कि हिंदू स्वतंत्र भारत में, भारत के अंदर ही शरणार्थी बनकर रह रहे हैं। कश्मीरी पाँच लाख पंडित हैं बेचारे, वो इसी कन्वर्जन और इसी जिहाद की वजह से हमारे देश में जो है वो क्या कहते हैं बेचारे शरणार्थी हैं।